Hello friend, welcome back to my channel और मैं हूं नीता और आपके अपने चैनल ishita's creative corner पर आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। तो चलिए, आज नवमी का दिन था और समापन होना था, पूरी जो पूजा हुई थी तो उसका हवन वगैरह भी हुआ था। तो देखिए इधर पर जौ, काले तिल, चावल, इन सबको पहले से वॉश करके हमने रख लिया था, क्योंकि आज जो था तो हवन बनाना था, तो ये सारी चीज़ें अच्छे से वॉश करके रख ली थी और इधर पर सब कुछ हमने मिक्स करके हवन तैयार कर लिया था, क्योंकि आज हवन होना था और आज का पूरा दिन जो था तो हम लोगों का काफ़ी व्यस्त गया। और इधर पर पंडित जी जो थे तो अपना जिसमें हवन होना था कुंड में, तो उसकी तैयारी कर रहे थे इधर पर कपूर वगैरह डाल के। और नौ दिन घर में काफ़ी अच्छा लगा, काफ़ी मज़ा आया। पूरे नौ दिन किस तरह से निकल गए बिल्कुल पता नहीं चला। और इस तरह से पूजा आज जो थी तो समाप्त होनी थी, हवन होना था, जवारे वगैरह जो थे तो उनको भी हम लोगों को सिराने जाना था। तो इस तरह से देखिए इधर पर हवन की तैयारी पूरी पंडित जी कर रहे थे। तो पहले इधर पर हवन आरती ये सब कुछ हो गया था। और हवन जब होता है तो काफ़ी अच्छा लगता है, क्योंकि इधर पर देखिए आम की लकड़ी हम लोगों ने इकट्ठी की थी और साथ में उसमें इस तरह से हवन बना लिया था। और हवन जो था तो पहले पूजा वगैरह पूरी हो गई थी, हवन हो गया, हवन किया था, फिर आरती वगैरह करके जो है तो बाद में जवारे वगैरह जो हटाने थे या फिर जो भी नौ ग्रह वगैरह बने थे तो इनको जो अलग करना था तो वो सब कुछ फिर पंडित जी ने अपने हिसाब से कर दिया था। और इधर पर हम चारों लोगों ने बैठ के हवन किया था, काफ़ी अच्छा लग रहा था इस तरह से। और हवन वगैरह जब होता है तो घर में आपको काफ़ी पॉजिटिव वेव्स जो हैं तो वो मिलती हैं। तो इधर पर देखिए इस तरह से हवन करके कर लिया था हम लोगों ने, काफ़ी अच्छा लग रहा था। बेटी और बेटा भी उस साइड को बैठे थे और एक साइड हम और हस्बैंड थे। तो इस तरह से आज पूजा जो थी तो आज उसका समापन था, लेकिन नौ दिन बहुत ज़्यादा अच्छा लगा, काफ़ी मज़ा आया। आज का दिन जो था तो काफ़ी बिज़ी गया, क्योंकि अभी आ, ये हवन वगैरह होते होते वही दो ढाई का टाइम जैसे रोज़ होता था उसी तरह से हुआ था। आ, फिर इस तरह से बाद में आ, जो जवारे थे तो उनको आ, अलग करना था, इनको ले जाना था पा, आ, पानी में सिराने के लिए। तो इनकी भी पूजा वगैरह सब हुई, क्योंकि अलग करना था, तो जो भी कुछ पंडित जी कराते कराते गए थे तो ये सब कुछ हो गया था। बाद में हम सब लोगों ने इस तरह से ये जो थे तो इनको थोड़ा थोड़ा सा तोड़ के सभी ने रख लिया था। और पंडित जी ने भी इसी तरह से अपनी पूजा को समाप्त किया और साथ में हस्बैंड ने इसको निकाल के हटा के थोड़ा सा अलग कर दिया था। और आज जो था तो सबका खाना पीना भी होना था, लेकिन वो काफ़ी लेट हो गया था, काफ़ी एक तरह से सोच लीजिए कि आठ नौ बज गए थे। तो इस तरह से देखिए सब कुछ इधर पर हो गया था। और घर इसके बाद जो था तो काफ़ी सूना लग रहा था, क्योंकि काफ़ी नौ दिन से बिल्कुल घर में काफ़ी रौनक बनी थी। और फिर इसके बाद ये करने के बाद देखिए हस्बैंड ने इधर पर जो भी आ, सब रखा हुआ था चौकी वगैरह तो उसको थोड़ा थोड़ा हिला दिया था। इसके बाद पंडित जी ने अपना इस तरह से सब कुछ हटा दिया था। अब इसके बाद पहले हम लोग गए थे जवारे को सिराने के लिए तो आ, हम चारों लोग ही गए थे इस तरह से।
देखो देश जी का।
साथ में आज हमारा जो पैट विस्की है तो वो भी उसको भी हम लोग साथ लेके गए थे। और इधर पर काफ़ी ज़्यादा धूप थी और समझ लीजिए कि तीन चार बजे का टाइम था चा, हाँ चार बज रहा होगा और काफ़ी ज़्यादा इधर पर धूप थी आप सोचिए। और बस हम लोग गए थे उधर पर और इधर का व्यू जो है तो काफ़ी अच्छा था काफ़ी अच्छा लग रहा था। हवा भी काफ़ी अच्छी चल रही थी। और जब हम लोग गणेश जी रखते हैं तो उस टाइम पे भी उनको भी सराने के लिए हम लोग इधर पर ही आते हैं। तो जितना जो कुछ था तो देखिए सब कुछ लेके आए थे जो पानी में सिराने का था, क्योंकि इधर ही पर सब कुछ सिराए जाते हैं।
उस साइड चलिए उस साइड।
तो ये हमारे घर से समझ लीजिए कि कम से कम आठ दस किलोमीटर आगे है जहाँ पर ये सब हमको सिराना होता है, क्योंकि और जगह पर हम इनको नहीं सिराते हैं। तो देखिए इधर का पानी काफ़ी अच्छा था और काफ़ी अच्छा इधर पर लग रहा था और हवा काफ़ी अच्छी चल रही थी। और इधर पर बेटी को सिराना था, लेकिन फिर हमने सिरा दिया था क्योंकि पानी काफ़ी ज़्यादा था तो वो डर रही थी। तो इस तरह से देखिए हमने ये आज का जो दिन था तो पूरा आपके साथ शुरू से लेके प्रथम दिन से लेके और नौवीं तक आपको समय समय पर अपने जो भी पूजा थी तो वो आपके साथ हमने शेयर किया है। बेटे ने इधर पर नारियल फोड़ दिया था देखिए इस तरह से, और नौ दिन इसने कंटिन्यू कंटिन्यू नारियल जो एक रोज़ फूटता था तो वो यही फोड़ता था।
बस वहीं लगा दो।
और विस्की भी इधर पर काफ़ी मज़े उसको आए और आपको ये व्यू दिखा दे कि कितना अच्छा इधर का व्यू है। काफ़ी अच्छा लगता है, काफ़ी देर तक हम लोग इधर पर रुके थे क्योंकि इधर काफ़ी अच्छा लग रहा था। फिर इसके बाद जाके हम लोगों को खाने पीने की तैयारी करना थी, तो इस तरह से इधर पर थोड़ी देर रुके, फिर भी काफ़ी अच्छा लगा इधर पर आके। और उसके बाद बस जाके खाना पीना जो भी था तो सबको करा दिया था। तो इस तरह से आज का हमारा पूरा जो नौ दुर्गा का समय था तो वो आपके साथ हमने शेयर किया। और इसके बाद आज का जो डीआईवाई है तो वो देखिए एक सुराही जो थी, जो पानी को भरने की सुराही होती है तो वो हमारी फूट गई थी, तो जो को जिसको कि हम काम में नहीं ले रहे थे तो उसको कुछ इस तरह से पेंट कर दिया है कि काफ़ी अच्छी लग रही है। इस तरह से देखिए उसको हमने पेंट कर दिया था जो कि काफ़ी कलरफुल हो गई है और देखने में भी अच्छी लगने लगी थी। और ये इस तरह से देखिए टूट गई थी।
सबसे पहले आप कोई भी चीज़ बना रहे हैं तो उसकी जो डस्ट वगैरह है तो उसको आप बहुत अच्छे से क्लीन कर लीजिए। तो क्या होता है कि जो कलर है तो वो बहुत अच्छे से आपके जो भी सामान बना रहे हैं तो उस पर अच्छे से पेंट हो जाता है। तो इस तरह से देखिए हमने इधर पर सबसे पहले वाइट पेंट किया था। यदि आप वाइट पेंट करते हैं पहले तो कोई भी कलर यदि आप उस पर डालेंगे तो वो बहुत अच्छे से उभर के आता है। तो इसको ड्राई करने के लिए हम रख देंगे, इसको थोड़ा सा टाइम लगता है ड्राई होने का, तो इसको दो से तीन घंटे के लिए हमने इस तरह से रख दिया था। और आपको बता दें कि पहले हमने उस पर प्राइमर किया है। प्राइमर करने के बाद जो है तो इधर पर हमने वाइट पेंट किया था। प्राइमर करने से एक चमक बहुत अच्छी आती है और साथ में ये स्मूथ भी काफ़ी अच्छा इसमें चिकनापन आ जाता है। तो देखिए इधर पर प्राइमर किया, प्राइमर के बाद हमने वाइट पेंट किया था। तो इस तरह से सुराही जो है तो उसमें काफ़ी ज़्यादा चमक आ गई थी और इस पर जब हम डिज़ाइन बनाएंगे तो वो बहुत अच्छी बन के आएगी। अब इसके बाद वाइट पेंट के बाद हमने देखिए कुछ इस तरह से ब्लैक कलर किया था। पहले सोचा था कि वाइट पे ही हम करेंगे, लेकिन फिर कुछ मन चेंज हो गया और इसको इस तरह से हमने ब्लैक कलर कर दिया था। अब डिज़ाइन बड़ी थी इसलिए इसको पहले से पेंसिल से हमने ड्रॉ कर लिया था, जिससे कि बैलेंस बना रहे। वैसे तो फ्री हैंड भी कर सकते हैं, लेकिन यदि थोड़ा भी गड़बड़ हो जाता है तो फिर पूरी सुराही देखने में अच्छी नहीं लगनी थी। तो इस कारण पहले से हमने जो बैलेंस था उसको बनाते हुए डिज़ाइन को उस पर ड्रॉ कर दिया था, जिसमें कि कलर भरने में आसानी रहे और साथ में जो भी डिज़ाइन बनाया है तो वो एक साथ बन जाए। तो देखिए इधर पर बस इस तरह से हमने पहले डिज़ाइन को ड्रॉ कर लिया और इस तरह से इसमें कलर हमने डाल दिए थे। कलर अपनी मनमर्जी के डाल दिए थे और साथ में डिज़ाइन भी, जब हम कोई भी डीआईवाई शुरू करते हैं तो उतना नहीं रहता कि हमको क्या चीज़ बनाना है, कैसे करना है, लेकिन जैसे जैसे बनाना शुरू करते हैं तो जो भी मन में आता जाता है उसको हम इस तरह से अपने हिसाब से कलर डालते हैं और अपने हिसाब से जो डिज़ाइन होती है तो उसको हम बनाते जाते हैं। तो आप देख सकते हैं कि ये सुराही बिल्कुल फूट गई थी और बेकार हो गई थी, तो इसको इस तरह से कुछ पेंट कर दिया है और ये एक फ्लावर वास की तरह आप इसको यूज़ कर सकते हैं या फिर डेकोरेटिव पीस की तरह भी आप इसको अपने घर के कहीं पर भी आ, सजा सकते हैं। तो इस तरह से आज का जो डीआईवाई है तो काफ़ी खूबसूरत डीआईवाई है और काफ़ी कलरफुल है। तो इस तरह से कलरफुल मतलब हमको कलर जो है तो काफ़ी अच्छे लगते हैं, इसलिए किसी भी चीज़ को बनाने में हम बहुत सारे कलर का यूज़ करते हैं। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि फूटी हुई सुराही बिल्कुल एक नई सुराही में बदल गई है और देखने में काफ़ी अच्छी लग रही है और आप घर को, घर में किसी भी कोने में इसको आप रख सकते हैं। तो चलिए बताना आपको है, बारी आपकी है कि आज का हमारा वीडियो जो है तो आपको कैसा लगा, और अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। बेल बटन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलिएगा।
जिससे कि आपको हमारी वीडियो की जो भी नोटिफिकेशन है तो सबसे पहले आप तक पहुंच जाएगी और आपको वीडियो जो है हमारा तो तुरंत देखने को मिलेगा। तो चलिए फिर मिलते हैं एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में। Thank you.